Question number nine, question number nine को अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर या पीछे देखने के आईने रियर व्यू मिरर के रूप में क्यों किया जाता है। उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर या पीछे देखने के आईने के रूप में के रूप में क्यों किया जाता है? तो आपको मैं बता देता हूं कि उत्तल दर्पण भले ही छोटा होता है लेकिन लेकिन उसका जो दृष्टि क्षेत्र होता है, जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में field of view, field of view, दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है। दृष्टि क्षेत्र क्या होता है? दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है, दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है। उत्तल दर्पण देखने में छोटा होता है लेकिन उसका दृष्टि क्षेत्र क्या होता है? बड़ा होता है। आई बात समझ में? आप अगर किसी बड़े बिल्डिंग के नीचे बैठे हुए हैं तो पूरे बिल्डिंग का पिक्चर आप चाहें अवतल दर्पण में देखने के लिए तो शायद से वो पूरा बिल्डिंग का पिक्चर आप ना देख पाएँ, लेकिन उत्तल दर्पण एक छोटे से दर्पण के अंदर आप पूरे पिक्चर को आप आसानी से देख सकते हैं। तो क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर या पीछे देखने के आईने के रूप में क्यों होता है? इसका क्वेश्चन आप लिखिए, मैं आंसर लिखवाने के लिए हो गया तैयार, मैं आंसर अभी लिखवाता हूँ। उत्तल उत्तल दर्पण का उपयोग, उत्तल दर्पण का उपयोग, उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के वाहनों के साइड, वाहनों के साइड मिरर, वाहनों के साइड मिरर, वाहनों के साइड मिरर या पीछे या पीछे देखने के, पीछे देखने के आईने, पीछे देखे के, देखने के आईने के रूप में के रूप में इसलिए किया जाता है, इसलिए किया जाता है, इसलिए किया जाता है क्योंकि, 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 क्योंकि उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब, उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब, उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब छोटा, उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब छोटा, सीधा, सीधा बनता है। क्या लिखवा दिया? उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर या पीछे देखने के आईने के रूप में इसलिए किया जाता है क्योंकि उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब छोटा और सीधा बनता है। छोटा और यहाँ और लगा दीजिएगा, और सीधा बनता है। फिर यहाँ से लिख दीजिए इनका मतलब उत्तल दर्पण का, इनका दृष्टि क्षेत्र, दृष्टि क्षेत्र, इनका दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है। क्या होता है? बड़ा होता है। समतल दर्पण के तुलना में, समतल दर्पण के तुलना में, समतल दर्पण के तुलना में उत्तल दर्पण से, उत्तल दर्पण से वाहन चालक, वाहन चालक मतलब ड्राइवर, वाहन चालक अपने पीछे के बहुत बड़े क्षेत्र को देख पाता है। अपने पीछे के बहुत बड़े क्षेत्र को देख पाता है, को देख पाता है। उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर या पीछे देखने के आईने के रूप में इसलिए किया जाता है क्योंकि उत्तल दर्पण में बड़ा प्रतिबिंब छोटा और सीधा होता है, सीधा बनता है और इनका दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है। समतल दर्पण की तुलना में उत्तल दर्पण से वाहन चालक अपने पीछे के बहुत बड़े क्षेत्र को देख पाता है। यही कारण था। ये हमारा हो गया नौ का उत्तर, प्रश्न नौ का, नौ का ये उत्तर हो गया। आगे अब दसवां हम लिखवाएंगे, वो अगले वीडियो में होगा।